दोस्तों, इस वीडियो में हम यूपी जीके और जीएस के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को कवर करने वाले हैं। अगर आप UP Police Constable 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इस वीडियो से आने वाले एग्जाम में दो से चार क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, तेल शोधक कारखाना प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मथुरा में। मथुरा में जो है, उत्तर प्रदेश के मथुरा में तेल शोधक कारखाना स्थित है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो सही आंसर हो जाएगा option number C, Aligarh. Uttar Pradesh का अलीगढ़ नगर जो है ताला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री राम की जन्म स्थली है? तो सही आंसर हो जाएगा option number A, Ayodhya. Ayodhya नगरी जो है श्री राम की जन्मस्थली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध आनंद भवन प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Prayagraj, option number C. Next है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में कुंभ मेला लगता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Allahabad, option number B. Allahabad शहर में कुंभ का मेला लगता है, जिसे वर्तमान में क्या नाम है इसका? प्रयागराज, प्रयागराज। नेक्स्ट है, कौमी आवाज का प्रकाशन कहां से किया गया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option option number A, Lucknow. Next है, प्रयाग का नाम इलाहाबाद किसने रखा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अकबर। अकबर ने जो है प्रयाग का नाम इलाहाबाद कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम बारात उत्सव का आयोजन किस जनपद में होता है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका option number C, Agra. Agra से, आगरा नगर में जो है, आगरा जिले में राम बारात उत्सव का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ताजमहल का मुख्य वास्तुकार कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उस्ताद अहमद लाहौरी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल देश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत। नेक्स्ट है।
उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की पदधारण अवधि कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आठ वर्ष। लोकायुक्त की पदधारण की अवधि जो है आठ वर्ष की होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश में लोक आयुक्त की नियुक्ति की जाती है, यानी किसके द्वारा की जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज्यपाल के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए, राज्यपाल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में उर्दू को द्वितीय राजभाषा घोषित किया गया था, यानी कब किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी, ऑप्शन नंबर सी। उन्नीस सौ नवासी में उर्दू को द्वितीय भाषा के रूप में घोषित किया गया था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में विधानमंडल के दो सदन निम्नलिखित में से किस वर्ष में अस्तित्व में आए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सैंतीस, ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ सैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा उत्तर प्रदेश में एक जिला नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, देहरादून जो है उत्तर प्रदेश का जिला नहीं है। जो ये ये, ये कहाँ का है? उत्तराखंड का। और बाकी ये सारे कहाँ के हमारे? उत्तर प्रदेश के, अमेठी, बस्ती और मेरठ। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री कृष्ण की जन्मस्थली है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Mathura. Mathura नगर जो है भगवान श्री कृष्ण की जन्मस्थली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तराई क्षेत्र। तराई क्षेत्र में जो है थारू जनजाति निवास करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्णवास प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर डी, बुलंदशहर। कर्णवास जो है उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में ऑपरेशन ग्रीन कब लागू किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक जुलाई दो हज़ार पाँच। एक जुलाई दो हज़ार पाँच को ऑपरेशन ग्रीन लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र क्या है, यानी कहाँ है? तो सही आंसर होएगा बरेली। बरेली जो है दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिहंद घाटी परियोजना किस जिले में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Sonbhadra, option number A. Rihand घाटी परियोजना सोनभद्र जिले में है। नेक्स्ट, भारत सरकार का राजकीय चिन्ह कहां से लिया गया है? तो इसका सही आंसर होएगा Sarnath, option number B. Bharat सरकार का जो राजकीय चिन्ह है वो सारनाथ से लिया गया है। नेक्स्ट है, लॉर्ड कार-, कॉर्नवालिस की कब्र उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Ghazipur, option number A. Next है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद को तीर्थराज की संज्ञा दी गई है? तो इसका सही आंसर होएगा इलाहाबाद, ऑप्शन नंबर डी, जिसे वर्तमान में प्रयागराज के नाम से जाना जाता है, प्रयागराज। नेक्स्ट है, वास्को डिगामा कालीकट पर किस वर्ष में आया था? तो इसका सही आंसर होएगा चौदह सौ अठानवे, ऑप्शन नंबर बी, चौदह सौ अठानवे ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा राज्य सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो इसका सही आंसर होएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य जो है सबसे अधिक पड़ोसी राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर बी, लखनऊ में, जो उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश पुलिस का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा यूपी पुलिस विभाग की चयन प्रक्रिया के चरणों में से एक नहीं है? तो इसका सही आंसर होएगा भाषा परीक्षण। भाषा परीक्षण। बाकी ये तीनों होते हैं, शारीरिक परीक्षण होता है यूपी पुलिस के चयन में, शैक्षिक योग्यता होती है और आयु पात्रता भी होती है, लेकिन भाषा परीक्षण नहीं होता। तो यानी हमारा ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पुलिस के चिन्ह में कौन से जानवर का चित्र है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मछली। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश पुलिस के आधिकारिक ध्वज में दो रंग होते हैं, लाल और, तो दूसरा होता है हमारा ऑप्शन नंबर बी, नीला। हमारे जो रंग होते हैं लाल और नीला होता है, लाल और नीला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड द्वारा कांस्टेबल सिविल पुलिस की नियुक्ति में शारीरिक क्षमता परीक्षा में पुरुष अभ्यर्थियों को दौड़ने की जरूरत होती है, यानी कितना दौड़ना होता है? तो इसका सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर ए, 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर, 25 मिनट में 4.8 किलोमीटर दौड़ना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलिस महानिरीक्षक की रैंक के अधिकारी के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश पुलिस को पुलिस जोनों में बांटा गया है, इन जोनों की संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, 8 जोन, 8 जोनों में बांटा गया है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जहां स्थापित किया गया है वह जगह कौन सी है? तो इसका सही आंसर होएगा Allahabad, option number A, Allahabad. Next है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत क्या है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, विरहा। विरहा जो है उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना लागू की गई थी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सन उन्नीस सौ बानवे में। सन उन्नीस सौ बानवे में किसान बही योजना लागू की गई थी। नेक्स्ट है, जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का आरंभ हुआ यानी कब हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्नीस सौ चौरानवे में। सन उन्नीस सौ चौरानवे में जनपद प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का आरंभ हुआ था। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है? तो इसका सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर सी, गन्ना। गन्ना जो है उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन नील जल योजना यानी ब्लू वाटर नीति से संबंधित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A, the Almeida, the Almeida. Next question है, किस मुगल साम्राज्य के काल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में सर्वप्रथम कारखाना स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर होएगा Jahangir, option number B, Jahangir के शासन काल में। नेक्स्ट है, नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब की गई थी? तो सही आंसर हो जाएगा हमारा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छह में नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रारंभिक दौर में वेस्टर्न प्रेसिडेंट कहाँ कहाँ थी? तो इसका सही आंसर होएगा हमारा Surat, option number A. Next question है, अलीगढ़ में स्थित मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को किसने स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Syed Ahmad Khan. Syed Ahmad Khan ने मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस के पहले अधिवेशन के समय ब्रिटिश भारत का वायसराय कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Lord Dufferin, Lord Dufferin. Next है, भारत ने अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था?
तो इसका सही आंसर होएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, कोलकाता। अंग्रेजों ने भारत में सबसे पहले मदरसा जो है कोलकाता में स्थापित किया था। नेक्स्ट है, पहली बार सुभाष चंद्र बोस कांग्रेस के किस अधिवेशन में अध्यक्ष बने थे? तो इसका सही आंसर होएगा हमारा हरिपुरा, हरिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वन सेवा की तीसरी अखिल भारतीय सेवा के रूप में किस वर्ष में स्थापित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासठ में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में पुलिस उपाधीक्षक की भर्ती हेतु परीक्षा व साक्षात्कार निम्न में से किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौबीस जनवरी, ऑप्शन नंबर सी, चौबीस जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत की कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कितना भौगोलिक प्रतिशत है? तो इसका सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर ए, सात दशमलव तीन तीन परसेंट। और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐतिहासिक स्मारक से जुड़वा मछली का राजचिन्ह अंगीकार किया है? तो इसका सही आंसर होएगा ऑप्शन नंबर बी, रूमी दरवाजा, रूमी दरवाजा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।